Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, this is part 2 of class 6 science chapter Motion and Measurement of Distances. इस chapter की पार्ट वन वीडियो में हमने कुछ नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स देखी मेजरमेंट की। आप चीज़ों को अपने हैंड स्पैन से मेजर कर सकते हैं, लेंथ ऑफ फुट से, गिल्ली डंडा से भी हमने मेजर किया, पेंसिल से मेजर कर सकते हैं, लेकिन ये पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। अब आपकी class में इतने बच्चे हैं, सभी की लेंथ ऑफ पेंसिल डिफरेंट होगी, हैंड स्पैन सभी का जो लेंथ ऑफ हैंड स्पैन है वो सभी का अलग होगा, तो इसीलिए इनको नॉन स्टैंडर्ड यूनिट कहा जाता है। पार्ट टू में हम कुछ स्टैंडर्ड यूनिट्स के बारे में पढ़ेंगे, प्लस टाइप ऑफ मोशंस को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। कोई भी बच्चा अगर न्यू हो चैनल पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। So we were on page number 99। Topic है आपका standard units of measurements. In ancient times, पुराने ज़माने में, the length of foot, आपके पैर की लेंथ हील से लेकर टो तक जो लेंथ होती है वो, विड्थ ऑफ फिंगर, आपके फिंगर की उंगलियों की width, and the distance of a step, और आपके एक स्टेप की डिस्टेंस, एक कदम जब आप चलते हैं बीच में जो डिस्टेंस आप कवर, आप कवर करते हैं वो were commonly used as different unit of measurements. उनको यूज़ किया जाता था यूनिट ऑफ मेजरमेंट के लिए। The people of Indus Valley civilization, Indus Valley civilization के बारे में आपने पढ़ा होगा अपनी हिस्ट्री में, वहाँ के जो लोग थे they must have used very good measurement of length. ऐसा माना जाता है कि उन्होंने शायद बहुत अच्छी यूनिट यूज़ की होगी मेजरमेंट की, because we see evidences in excavation of perfectly geometrical construction. क्योंकि जब उस साइट को एक्सकवेट किया गया, वहाँ पर खुदाई की गई, तो कुछ ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शंस मिली है जो बहुत परफेक्ट है। तो ऐसा माना जाता है कि शायद वहाँ के लोगों ने कोई बहुत अच्छा यूनिट ऑफ मेजरमेंट यूज़ किया होगा। A cubit is length from the elbow to the finger. Important है, क्यूबिट जनरली पूछ लिया जाता है। क्यूबिट किसे कहते हैं? हाथ कहा जाता है हिंदी में इसको। आपकी एल्बो से लेकर, आपकी कोहनी से लेकर आपकी फिंगर टिप तक, मिडिल फिंगर जो है वहाँ की टिप तक, उसके सिरे तक जो डिस्टेंस है आपके हाथ की, उसको क्यूबिट कहते हैं। This was use in ancient Egypt, ये पहले इजिप्ट में यूज़ किया जाता था, and was also accepted as a unit for length in other parts of the world. और बाकी पार्ट ऑफ the world में भी एक यूनिट ऑफ लेंथ था। पहले मेजरमेंट के यही तरीके थे। तो क्यूबिट क्या होता है? क्यूबिट यूज़ किया जाता था आपके कोहनी से लेकर फिंगर टिप तक के बीच की distance. People also use the foot as unit of length in different parts of the world. Foot को, आपके पैर को भी यूज़ किया जाता था डिफरेंट पार्ट्स में। The length of foot used varied slightly from region to region, और लेंथ ऑफ फुट जो है ये वेरी करता था from region to region. People measured a yard of cloth by the distance between the end of outstretched arm and their chin. ये इंपॉर्टेंट है, एक यार्ड कैसे मेजर किया जाता है। ये आजकल भी आपने देखा होगा कई बार जो कपड़े बेचने वाले आते हैं या फिर आपकी मदर जब मेजर करती हैं घर में कोई चीज़ रैंडम ऐसे ही, तो वो अपना एक हाथ फैला लेती है पूरा, इस हाथ में कपड़े को पकड़ते हैं और यहाँ से लेकर अपनी चिन तक, ये जो बीच की डिस्टेंस है आपके स्ट्रेच्ड हाथ से, फैले हुए हाथ से लेकर आपके चिन तक की बीच की जो डिस्टेंस है वो एक यार्ड है और इससे क्लोथ मेजर किया जाता है आज के टाइम पे भी। The Roman measured with the the Roman measured with their pace और स्टेप। रोमन्स जो हैं पहले वो अपने स्टेप से, कदमों से चल के या फिर अपने पेस जिसको आप कहेंगे उससे मेजर करते थे। तो काफ़ी सारी नॉन स्टैंडर्ड यूनिट के नाम आपको पता लगे। यार्ड क्या होता है, आउटस्ट्रेच्ड हैंड और चिन के बीच की डिस्टेंस। पेस तो आप जानते हैं आपका एक कदम। फुट को यूज़ किया जाता था पहले नॉन स्टैंडर्ड के, उसमें क्यूबिट आपको पता होना चाहिए। Okay, next, in ancient India अगर हम भारत की बात करें, small lengths measurements used were as अंगुल और मुट्ठी। जो बहुत छोटी छोटी लेंथ होती थी उनको अंगुल यानी कि उंगली, आपकी फिंगर्स, एंड मुट्ठी यानी कि फिस्ट, उनसे यूज़ किया जाता था। इवन टुडे आज के टाइम पे भी we can see flower sellers using their forearms. Yes, flower sellers आपने देखे होंगे अपनी फोर आर्म को, आगे की आर्म जो है हाथ को यूज़ करते हैं नापने के लिए गार्लैंड्स को। अगर आप माला लेने जाएंगे, इतनी लंबी माला चाहिए तो वो अपने हाथ से ही मेजर करते हैं उसको, फोर आर्म से, अपनी कोहनी से लेकर अपने हाथ तक की जो डिस्टेंस है उससे फटाफट तीन चार बार लपेटेंगे उस पर और फिर आपको दे देंगे कि ये चार हाथ है या फिर ये पांच हाथ है। Okay, many such body parts continue to be used in the unit of length when convenient. जब कन्वीनियंट हो, आपके पास स्केल नहीं है या फिर इतना एग्जैक्ट आपको मेजरमेंट नहीं चाहिए, तो फिर हम डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को यूज़ कर लेते हैं नापने के लिए। हाउएवर, आपने भी कभी ना कभी किया होगा, प्ले ग्राउंड को नापना है या फिर आप जब क्रिकेट खेलते हैं, वैसे गली क्रिकेट खेलते हैं तो स्टंप से थोड़ा सा एक दो स्टेप आगे आते हैं, वहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देते हैं, है ना। तो ये कुछ नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स हैं जो आज भी हम यूज़ करते हैं। हाउएवर, जबकि everyone's body part could be of slightly different sizes, हर किसी के बॉडी पार्ट कुछ डिफरेंट साइज के होते हैं। This must have caused confusion in measurements, इसने ज़रूर कंफ्यूजन किया होगा मेजरमेंट में। इन नाइनटी, इन सेवनटीन नाइन्टी, देखिए कितना पहले सेवनटीन हंड्रेड नाइन्टी में the French created a standard unit of measurement called the metric system. France के लोगों ने एक स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ मेजरमेंट बनाया जिसको मेट्रिक सिस्टम कहा गया। तो मेट्रिक सिस्टम का इंट्रोडक्शन कहाँ हुआ था? फ्रांस में, याद रखेंगे आप। For the sake of uniformity, ताकि यूनिफॉर्मिटी आए, हर जगह समानता रहे, अलग अलग सभी लोग मेजर ना करें। Scientists all over the world have accepted a set of standard unit of measurement. हर जगह के, हर देश के साइंटिस्ट ने इसको एक्सेप्ट किया ताकि सब जगह यूनिफॉर्मिटी रहे। ऐसा नहीं कि इंडिया में अलग चल रहा है और अमेरिका में अलग है, इंग्लैंड में अलग है, रशिया में अलग है, तो हर जगह इसको यूज़ किया गया और इसको कहा जाता है एस आई। एस आई मतलब standard international, known as international system of unit.
The SI unit of length is metre. Again an important point, हालांकि आप लेंथ को किलोमीटर में भी मेजर करते हैं जो बहुत बड़ी लेंथ होती है, छोटी लेंथ को सेंटीमीटर में भी करते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड यूनिट क्या है? स्टैंडर्ड यूनिट है मीटर। इसलिए देखिए हर किसी के पीछे मीटर लगा है, centimetre, decimetre, kilometre. Deci, kilo, centi ये तो हर किसी में होते हैं, लीटर में भी होते हैं, मीटर में भी होते हैं, किलोग्राम में भी होते हैं, सेंटीग्राम है ना, किलोग्राम, डेसीग्राम, लेकिन लास्ट में जो यूनिट लगी है वो स्टैंडर्ड होती है, मतलब मीटर जो है ये स्टैंडर्ड यूनिट है आपकी लेंथ की। A meter scale is shown in figure 10.6, also shown is the 15 centimeter scale in your geometry box. बिल्कुल आपके ज्योमेट्री बॉक्स में 15 सेंटीमीटर का एक स्केल भी होता है, और ये देखिए ये एक मीटर आपको दिखाया हुआ है, ये आपका स्केल है 15 सेंटीमीटर वाला, और ये 1 मीटर का स्केल है। 1 मीटर 100 सेंटीमीटर होते हैं इसमें, 1 मीटर इक्वल्स टू 100 सेंटीमीटर्स। तो अगर आप इसको जूम करके देखेंगे, देखिए 99, हालांकि बहुत क्लियर नहीं है पिक्चर, और ये 100, 100 सेंटीमीटर का ये आपका एक 1 मीटर स्केल है। कपड़े नापने वाले के पास आपको ज़रूर दिख जाएगा। अगर आप थोड़ा सा आइडिया लगाना चाहें, अपने दोनों हैंड्स को ओपन कर लीजिए, आपकी एक फिंगर टिप से दूसरे फिंगर टिप तक लगभग इतना होता है 1 metre. Okay, each metre is divided into 100 equal divisions. हर एक मीटर को 100 इक्वल डिविजन्स में डिवाइड किया होता है, उन्हें हम कहते हैं centimetre. Each centimetre has 10 equal divisions. बिल्कुल ये आपने अपने स्केल में देखा होगा, ये देखिए ऐसा कुछ आपका स्केल होता है। ये सेंटीमीटर्स हैं आपके 0 1 2 3 4 5 6, इसके बीच में दो सेंटी, दो सेंटीमीटर्स के बीच में 10 डिविजन्स होती है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एंड 10। ओके, तो ये जो 10 में डिवाइडेड होता है ये हर एक सेंटीमीटर, इनको हम बोलते हैं मिलीमीटर्स। 1 मिलीमीटर कितना है? बहुत ही छोटा, इतना सा, ये है 1 मिलीमीटर। क्लियर है? 3 मिलीमीटर्स ये है 3 मिलीमीटर्स, 1 2 एंड 3, इतना। 3 सेंटीमीटर ये इतना है, 3 सेंटीमीटर यहाँ से यहाँ तक, 1 2, सॉरी 3, 1 2 3 इतना, ठीक। तो हर एक मीटर कहने का मतलब है 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर्स होते हैं और 1 सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं। ओके, एक और यूनिट है किलोमीटर, 1 किलोमीटर में 1000 मीटर्स होते हैं। कितना डिफरेंस है तीनों में ही, सब बहुत छोट, वैसे मिलीमीटर सबसे छोटी यूनिट है, इतने से बस इतना ही, आप एक डॉट लगाओ ऑलमोस्ट इतना ही सेंटीमीटर मिलीमीटर होता है आपका। 10 डॉट्स लगा दोगे ऐसे ही तो एक सेंटीमीटर बन जाएगा, 100 सेंटीमीटर्स मिलके एक मीटर बनेगा और 1000 मीटर मिलके किलोमीटर बनेगा। बहुत ही छोटी यूनिट है। अगर चींटी आपको मेजर करनी है तो फिर वो मिलीमीटर में होगी, और डिस्टेंस आपको मेजर करनी है बिटवीन मुंबई एंड दिल्ली तो वो हाईएस्ट यूनिट जो है आपकी वो किलोमीटर है। मेजरमेंट की सबसे छोटी यूनिट है मिलीमीटर, सबसे बड़ी यूनिट है किलोमीटर। हालांकि बीच में और भी बहुत सारी यूनिट है, डेसीमीटर, डेक-, डेकामीटर, हेक्टोमीटर, लेकिन उतना डिटेल में अभी आपको नहीं जाना है। अभी सिर्फ ये 4 यूनिट्स आपको पता होनी चाहिए, millimetre, centimetre, metre and kilometres. Okay, और इनके रिलेशनशिप पे क्वेश्चन भी आता है एग्जाम में, आपको चेंज करने के लिए बोल सकते हैं। ओके, यहाँ पे आपको वही दिया हुआ है। ओके, सो वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, वन सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर्स होते हैं। फॉर मेजरिंग लार्ज डिस्टेंसेस, जब आपको ज़्यादा लंबी डिस्टेंसेस मेजर करनी हो, metre metre is not convenient unit, metre convenient unit नहीं थी, सो हमने लार्जर यूनिट ली लेंथ की, जिसको हम किलोमीटर कहते हैं, और वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं। Now we can repeat all our measurement activities using a standard scale and measure in SI units. Before we do that, we need to know the correct way of measuring length and distances. Yes, अब आपको पता तो लग गया यूनिट कैसे मेजर आपको करनी है, लेकिन अब त-, सही तरीका क्या है मेजर करने का। Correct measurement of length. In our daily life we use various type of measuring devices. We use meter scale for measuring length. A tailor use a tape. Tailor के पास आपने देखा होगा स्केल नहीं, टेप होती है, measuring tape. Whereas a cloth merchant uses a meter rod. अगर आप क्लोथ मर्चेंट के पास जाएंगे कपड़ा लेने तो उसके पास एक मीटर रोड होती है लोहे की। For measuring the length of an object you must choose a suitable device. आपको क्या मेजर करना है उसके लिए आपको एक सूटेबल डिवाइस चूज करना पड़ेगा। You can not measure the girth of a tree और size of your chest using a metre scale. आपको एक पेड़ का गर्थ मतलब चारों तरफ, अ, घेरा जो है उसको अगर नापना है कि कितना वो है, गोल है, या फिर आपको आपके चेस्ट का साइज नापना है, उसके लिए आप मीटर स्केल यूज़ नहीं कर सकते। For instance measuring tape is more suitable for this. अगर आपको एक पेड़ के चारों तरफ का वो निकालने को दिया जाए कि कितने सेंटीमीटर मोटा है, पहले कितना था अब कितना हो गया, तो आप स्केल लेके जाएंगे तो बिल्कुल सही से मेजर नहीं होगा। उसके लिए आपको मेजरिंग टेप चाहिए होगी, है ना। या फिर आप अगर दर्जी के पास जाते हैं उसको आपका शोल्डर नापने हैं कि कितना है, नेक नापनी है, कितना बड़ा गला बनाना है, तो वो स्केल लेके नापेगा। स्केल क्योंकि फ्लैट होता है तो वो इसलिए यूज़फुल नहीं है। टेप जो है वो, अ, आपकी उसकी बनी होती है प्लास्टिक की, तो वो ईजिली मुड़ जाती है, तो that is why वो उसको यूज़ करता है। For small measurement such as the length of your pencil you can use 15 centimetre scale. अगर छोटी आपको डिस्टेंस नापनी है, मान लीजिए आपको अपनी पेंसिल की लेंथ देखनी है, कल कितनी थी, मैंने कितना लिखा, कितनी कम हो गई, तो आप स्केल यूज़ कर सकते हैं क्योंकि छोटा है। In taking measurement of length we need to take care of the following. जब आप किसी चीज़ को नाप रहे हैं तो आपको ये चीज़ें ध्यान देनी है। सबसे पहले place the scale in correct contact with the object along its length. देखिए सही और गलत तरीका क्या है। मान लीजिए आपको इस बॉक्स की लेंथ नापनी है, अगर आप टेढ़ा करके स्केल लगाते हैं ये गलत तरीका है, बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए ऐसे, क्योंकि देखो कितना डिफरेंस आ रहा है। यहाँ से आप देखेंगे तो ये 13 से थोड़ा सा कम है, 13.23, और यहाँ पे 13.5 है एग्जैक्ट, तो 2-3 मिलीमीटर का डिफरेंस ऐसे बन जाता है। जितना आप टेढ़ा लगाते जाएंगे उतनी डिस्टेंस बड़ी होती जाएगी। सबसे पहले तो मेजर करना है जब आपको बिल्कुल स्ट्रेट रखना है इसकी लेंथ के अकॉर्डिंग। दूसरा तरीका, the end may be broken. कई बार ऐसा होता है आपके स्केल का आगे का थोड़ा सा सिरा टूट जाता है, तो फिर आपको आगे से मेजर नहीं करना है। अगर है ज़ीरो आपके स्केल में ज़ीरो है, जैसे यहाँ पर है ज़ीरो, ये यहाँ पर ज़ीरो का ये साइन है तो आप ज़ीरो से मेजर करेंगे। लेकिन अगर नहीं है तो फिर आप ये गलत तरीका हो जाएगा क्योंकि इस आगे स्केल है ही नहीं। फिर आप वन से मेजर करेंगे और जितना आपका आया, मान लो फोर्टीन आया है यहाँ पर आपका फोर्टीन माइनस वन कर देंगे थर्टीन, क्योंकि आपने वन से मेजर करना स्टार्ट किया है। ये बहुत बच्चों में कन्फ्यूजन होती है कि वन से शुरू करें या ज़ीरो से, तो यूनिट का मेजरमेंट हमेशा ज़ीरो से ही होता है। अगर आपका स्केल सही है, टूटा है तो फिर वन से कर लीजिए, यहाँ से टूटा हुआ है तो फिर टू से करिए, जो जितनी आपकी डिस्टेंस है उसमें से टू माइनस कर दीजिए। ओके, दूसरा तरीका ये, अगर ब्रोकन है तो जहाँ से सही है आपका स्केल ज़ीरो को छोड़ दीजिए, आगे करिए और फिर उससे माइनस वन कर दीजिए। जैसे यहाँ पर फोर्टीन पॉइंट थ्री है तो माइनस कर दिया, थर्टीन पॉइंट थ्री हो गया आपका। ठीक, करेक्ट पोजीशन ऑफ आई, ये आपको मैथ्स में भी बताया गया है, ज्योमेट्री जहाँ पर शुरू हुई है, कि कैसे आपको डिस्टेंस लेंथ को देखना है। तो टेढ़ा नहीं देखना बिल्कुल भी। अगर आपने स्केल ऐसे प्लेस किया है, आप इधर से देखेंगे तो देखिए सेवन से कम आपको दिखाई देगा, क्योंकि स्केल की भी थोड़ी सी थिकनेस होती है, हालांकि वो ट्रांसपेरेंट है, लेकिन इधर और इधर से देखने से, कॉर्नर से देखने से एक दो मिलीमीटर का डिफरेंस पड़ जाता है। तो आपको बिल्कुल ऊपर से बिल्कुल 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए बिल्कुल सीधा उससे देखना है। ओके, तो ये तीसरा देखने का तरीका है। तो ये कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है। सबसे पहले तो प्लेस करना है बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट बिल्कुल, दूसरा बिल्कुल ऊपर से देखना है, तीसरा ज़ीरो से शुरू करना है, अगर ज़ीरो नहीं है तो वन से शुरू करिए, फिर जितनी लेंथ है उसमें से माइनस वन कर दीजिए। क्लियर? अब आपको कुछ चीज़ें दी हुई है कि आपको आपकी हाइट मेजर करनी है, हैंड स्पैन मेजर करना है, this you will do yourself. आगे आते हैं measuring the length of a curve line. बिल्कुल, अब आप कहेंगे चलो सीधी लाइन है तो हम स्केल से मेजर कर लेंगे इसको तो, लेकिन अगर ऐसी लाइन है कोई, मैं कहूँ इसकी लेंथ निकाल के बताओ, तो कैसे करेंगे, क्योंकि स्केल तो इसके ऊपर रखा नहीं जा सकता, स्केल तो बिल्कुल सीधा होता है। या तो आप बिल्कुल ऐसे करें, पहले स्केल यहाँ रखे, यहाँ उससे भी मेजर नहीं होगा, इतनी इतनी डिस्टेंस करके फिर ऐड करें, वो बहुत लेंथी टास्क होगा और एग्जैक्ट मेजर भी नहीं होगा। तो जब आपको किसी कर्व लाइन की डिस्टेंस मेजर करनी हो, एक धागा लीजिए, इसके ऊपर थ्रेड रखा जा सकता है, जैसे आप उसको फोल्ड करेंगे ऐसे रखिए थ्रेड को इसके ऊपर, मान लीजिए आपने रेड कलर का थ्रेड लिया, बिल्कुल ऊपर ऊपर रखते जाइए प्लेस करके, उसके बाद जहाँ तक ये लेंथ है उसको कट कर लीजिए, फिर थ्रेड को फैला के रखिए और उसके उस स्केल से मेजर कर लीजिए। ओके, तो कर्व लाइन को डायरेक्टली मीटर स्केल से नहीं यूज़ करना, थ्रेड से यूज़ करना है। कर्व लाइन के अलोंग पहले आप उसको प्लेस करेंगे, फिर कट करेंगे जहाँ लाइन खत्म होती है, एंड then उसको स्केल से मेजर करेंगे। ऐसे देखिए जहाँ पर ये बच्चा कर रहा है, ऐसे यहाँ तक रखा, फिर यहाँ से पकड़ के आगे रखा, फिर ऐसे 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 करते हुए एंड तक लेके गया, बी पॉइंट जहाँ पे कट कर लिया और फिर उसको मेजर कर लिया। ठीक, यहाँ पर यही आपको बताया हुआ है।
Moving things around us, अब हम मोशन की बात करने वाले हैं। Think of think of some objects you have seen recently. कुछ चीज़ों के बारे में सोचें जो आपने अभी देखी हो, उनको 10.4 में लिखिए। जैसे कि स्कूल बैग देखा आपने, एक मस्कीटो देखा है, अभी टेबल देख रहे हैं, लोग चेयर पे बैठे हुए हैं, पीपल मूविंग अबाउट, चारों तरफ घूम रहे हैं, जो भी आप देख रहे हैं, बटरफ्लाई, डॉग, काउ, अपना हाथ, छोटा बेबी, फिश वाटर में, house, factory, piece of stone, horse, ball, bat, moving train, swing machine, wall clock, hand, आपके घर का सोफ़ा, टेबल, चेयर, एक साइकिल, जो भी चीज़ें आप देख रहे हैं वो आप यहाँ पर लिख देंगे। Which of these are moving, which are at rest. कौन सी चीज़ इनमें से मूव कर रही है, जैसे घर की क्लॉक आपकी मूव कर रही है, फिश वाटर में मूव कर रही है, घोड़ा मूव कर रहा है, है ना, पत्ता जो है वो मूव कर रहा है, डॉग मूव कर रहा है, कुछ चीज़ें हैं जो बटरफ्लाई मूव कर रही है, कुछ चीज़ें हैं जो रेस्ट में है, जैसे आपका स्कूल बैग रखा हुआ है सिर्फ वो रेस्ट में है, टेबल रेस्ट में है अभी, स्विंग मशीन मान लीजिए मूव कर रही है, कोई उसको चला रहा है, ट्रेन मूव कर रही है, तो आपका हैंड जो है, क्लॉक के हैंड सॉरी, वो मूव कर रहे हैं। तो कुछ चीज़ें मूविंग है और कुछ जो है मोशन में है, कुछ रेस्ट में है। जैसे घर, टेबल, क्लॉक, क्लॉक रेस्ट में है लेकिन क्लॉक की हैंड्स जो है वो मूव कर रही है, बर्ड मूव कर रही है। तो मूविंग और एट रेस्ट आपको यहाँ पर ऑब्जेक्ट्स लिखने हैं। How did you decide whether an object is in motion और एट रेस्ट? कैसे आप डिसाइड करेंगे ये मूव कर रहा है या रेस्ट पे है? You might have notice that the bird is not at the same place after some time. थोड़े टाइम के बाद बर्ड उस जगह पे नहीं है जहाँ वो पहले थी, उड़ के आगे चली गई है, तो हमें पता लगा कि ये मूव कर रही है। While the table is at the same place, table वहीं पर है जहाँ पर पहले थी, तो यानी कि ये मूव नहीं कर रही है। ऑन दिस बेसिस, इस बेसिस पर आप डिसाइड कर सकते हैं कि ऑब्जेक्ट रेस्ट में है या मोशन में है। अगर थोड़ी देर बाद उसकी पोजीशन चेंज होती है मतलब कि वो मोशन में है, अदरवाइज वो रेस्ट में है। Select a place where you find ants. एक जगह देखिए जहाँ पे आपको एंट्स मिल जाए, थोड़े से large sheet of white paper उसके ऊपर रख दीजिए ग्राउंड के ऊपर, और उनके ऊपर शुगर डाल दीजिए। Ants are likely to be attracted to the sugar, attract होंगी उसके ऊपर, and you will find many ants crawling on the sheet of paper soon. जल्दी आप देखेंगे कि बहुत सारी जो एंट्स है वो उस पेपर के ऊपर क्रॉल कर रही है। For any one ant try and make a small mark with a pencil near its position when it has just crawl on to the sheet of paper. एक किसी भी एंट को पकड़ लीजिए, उसको मतलब, अ, चूज कर लीजिए, वो जहाँ पर है उस पर एक पॉइंट लगा दीजिए कि ये यहाँ पर है। Keep marking its position after a few seconds as it move on the sheet of paper. जब वो शीट ऑफ पेपर पे मूव करे ध्यान रखिए और वहाँ पर पॉइंट्स लगाते जाइए। After some time shake the paper free of sugar, थोड़ी देर के बाद उसे शुगर से फ्री कर दीजिए और एंट से। Connect the different points on the mark with an arrow to show the direction in which the ant was moving. और देखिए कि एंट किस डायरेक्शन में मूव कर रही थी। पहले हमने देखा एंट यहाँ पर थी, फिर यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो उनको एरो से आप ज्वाइन कर देंगे कि इस तरीके से इसने मूव किया।
Each point you mark shows where the ant move to in interval of few seconds. थोड़े से सेकेंड के बाद एंट कहाँ कहाँ मूव करी, ये उसकी मूवमेंट शो करेंगे जो आपने एरोज लगाए हैं। Motion seem to be some kind of a change in position of an object with time. Definition है मोशन की। अगर पूछा जाएगा मोशन क्या होता है एग्जाम में तो ये डेफिनेशन आप लिखेंगे। मोशन का मतलब है change in position of an object with time. Time के साथ जब कोई ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन चेंज करता है, पहले वो कहीं है, थोड़ी देर बाद कहीं है, मतलब कि वो मोशन में है अभी। ठीक, आपकी कार अभी यहाँ है, थोड़ी देर बाद आपने देखा तो वो आगे चली गई, मतलब वो मोशन में है। लेकिन अगर यहीं पर है और यहीं पे खड़ी है, मतलब वो एट रेस्ट है, मोशन में नहीं है। In activity 5, where did you place objects like clock, sewing machine और an electric fan in the grouping object? आपने जब देखा था क्लॉक की हमने बात की थी, या फिर sewing machine, electric fan, fan आप देख रहे हैं गोल घूम रहा है गोल गोल, हालांकि आपकी छत के ऊपर ही है, तो आप उसको क्या कहेंगे, मोशन में कहेंगे या फिर एट रेस्ट कहेंगे? Are these object moving from one place to another? No, एक से दूसरी जगह तो ये जा नहीं रहे हैं। Do you notice movement in any of these part? क्या इनके किसी पार्ट में मूवमेंट हो रही है? क्लॉक की हैंड्स में मूवमेंट हो रही है, सुइयों में मूवमेंट हो रही है, फैन के ब्लेड्स में मूवमेंट हो रही है, वो कांस्टेंट गोल गोल घूम रहे हैं। द ब्लेड्स ऑफ फैन और the hands of clock, how are they moving? कैसे मूव कर रहे हैं? राउंड राउंड घूम रहे हैं। Is there movement similar to that of ant और द ट्रेन? क्या उनकी मूवमेंट एंट या ट्रेन जैसी है? नहीं, एंट और ट्रेन सीधी जा रही है, ट्रेन भी स्ट्रेट जाती है, लेकिन ये क्या है, गोल गोल घूम के बार बार एक ही उसमें ऐसे घूम रहे हैं। Let us now look at some type of motion to help us understand these differences. अब हम कुछ टाइप ऑफ मोशंस के बारे में पढ़ेंगे ताकि आप इन डिफरेंट टाइप ऑफ मोशंस को अंडरस्टैंड कर सकें। तो मोशन मतलब हमेशा यही नहीं है कि आप स्ट्रेट लाइन में चल रहे हैं, आगे जा रहे हैं। जो आपकी कांस्टेंट एक ऐसे भी मोशन होते हैं ना, बिल्कुल ऐसे, या फिर पेंडुलम को आप देखिए इधर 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 ऐसे ही जाए जा रहा है, ये भी एक मोशन ही है। ओके, तो अब हम टाइप ऑफ मोशन के बारे में पढ़ते हैं। You may have observe the motion of a vehicle on a straight road, march past of soldier in a parade और फॉलिंग ऑफ अ स्टोन। आप देख रहे हो ऊपर से कोई स्टोन गिर रहा है, या फिर बसेस, अ, जो है डिफरेंट व्हीकल्स रोड के ऊपर जा रहे हैं, या फिर सोल्जर्स मार्च कर रहे हैं, आगे की तरफ जा रहे हैं। What kind of motion is this? Sprinter in a 100 metre race also move along a straight track. Sprinters हम बोलते हैं एथलीट जो कि रेस करते हैं आपके, तो 100 मीटर की रेस में स्ट्रेट ट्रैक पे वो जाते हैं। Can you think of more such example from your surrounding? आप अपने चारों तरफ से और कुछ ऐसे एग्जाम्पल ले सकते हैं। ट्रेन चल रही है, साइकिल से आप स्कूल जाते हैं, है ना, कोई बुलॉक कार्ट जा रहा है तो वो सीधी लाइन में स्ट्रेट जाता है, हालांकि कहीं मुड़ भी जाता होगा बीच में, बट स्ट्रेट है, ऐसा नहीं है कि घूम के बार बार वहीं आ रहा है, सर्कुलर मोशन या कुछ ऐसे हैं। In all these example we see the object move along a straight line. ठीक है, this type of motion is called rectilinear motion. Important line है, रेक्टिलीनियर मोशन हमारा फर्स्ट टाइप का मोशन है जहां पर ऑब्जेक्ट एक स्ट्रेट लाइन में जाते हैं। Okay, नेक्स्ट एक्टिविटी देखिए, टेक अ स्टोन, एक स्टोन लीजिए, उसको एक धागे में बांध दीजिए, वॉल इट, उसको धागे को पकड़ के ऊपर से उसे घुमाइए अपने हाथ से। Observe the motion of stone, stone का मोशन देखिए। हम देखते हैं कि मोशन जो आपका पत्थर है वो ऊपर आप पकड़ेंगे धागे को और चारों तरफ घुमाएंगे तो एक सर्कुलर मोशन में घूम रहा है, बिल्कुल गोल गोल ऐसे वो घूमेगा। In this motion the distance of a stone from your hand remain the same. Distance same है आपके हाथ से, ऐसा नहीं है कि वो कहीं दूर चला गया है। This type of motion is called circular motion. जो चीज़ गोल गोल घूमती है उसको सर्कुलर मोशन हम लोग कहेंगे। जैसे कि रहट में जो आपका बुलॉक है वो राउंड राउंड घूमते थे, पहले ये होता था इरिगेशन के लिए और इसमें पानी आता था, तो ये, ये भी सर्कुलर मोशन है, ये जो घूम रहा है ये भी सर्कुलर मोशन है। उसके बाद ये जो विंड का होता है आपको डायरेक्शन बताने के लिए, ये भी राउंड राउंड घूमता है, तो ये भी सर्कुलर मोशन है। आपका जो फैन घूम रहा है वो भी सर्कल में घूम रहा है, डिस्टेंस ऐसा नहीं है कि दूर चला गया है, उसी वहीं पर है फिक्स, लेकिन मोशन कर रहा है, तो इस मोशन को सर्कुलर मोशन कहते हैं। दो मोशन हमने पढ़े, रेक्टिलीनियर जो कि सबसे पहले रेक्टिलीनियर जो कि स्ट्रेट लाइन में होते हैं, लीनियर मतलब लाइन, और सेकंड सर्कुलर जो कि सर्कल में होते हैं। The motion of point marked on the blade of electric fan और hands of clock are example of circular motion. ठीक है, जो आपकी क्लॉक मूव करती है वो भी गोल गोल ही मूव करती है, वो भी सर्कुलर मोशन है। इलेक्ट्रिक फैन और the clock by themselves are not moving from one place to another. आपकी घड़ी या फिर पंखा खुद मूव नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनके कुछ पार्ट्स मूव कर रहे हैं, जैसे कि उसका ब्लेड मूव कर रहा है, उसके जो आपके क्लॉक है उसके हैंड्स मूव कर रहे हैं। If we mark a point anywhere on the blade of fan or on the hand of a clock, the distance of this point from the center of fan or the clock will remain the same as they rotate. अगर आप एक यहाँ पॉइंट लगा दें, ये कहीं भी मूव करेंगे, इनकी डिस्टेंस हमेशा इससे सेम ही रहेगी। ये आपने सर्कल में पढ़ा होगा अपने मैथ्स में, और इस डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं रेडियस, क्योंकि रेडियस हमेशा सेम ही रहती है सेंटर के उससे, मतलब कि डिस्टेंस कोई ट्रैवल नहीं कर रहा है, बस अपनी उसमें गोल गोल घूम रहा है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टाइप ऑफ मोशन की। In some cases the object repeat its motion after some time, जैसे कि यहाँ पर रिपीट करता है अपने ही मोशन को एक टाइम के बाद। This type of motion is called periodic motion. एक पीरियड के बाद जब रिपीट करने लगे तो उसको हम पीरियोडिक मोशन कहते हैं। ये इधर से इधर आएगा, फिर इधर से वापस इधर चला जाएगा, फिर इधर आएगा पेंडुलम आपका, तो वही चीज़ बार बार हो रही है, इसको पीरियोडिक मोशन कहेंगे। सर्कुलर नहीं है, गोल नहीं घूम रहा है ये बिल्कुल। Take the stone tied with the string that you used in activity seven. Activity seven में आपने जो स्टोन लिया था, अब उसको होल्ड कर लीजिए, अब गोल गोल नहीं घुमाना है ऊपर की तरफ, नीचे पकड़िए और उसको इधर उधर ऐसे करिए। ऐसे आपने यहाँ से पकड़ा हुआ ये स्ट्रिंग है, ये पत्थर है, तो ऐसे ऐसे इधर इधर इस तरीके से। Okay, This is a pendulum, ये एक पेंडुलम है आपका। Pull the stone to one side of the other hand and let it go, now the pendulum is in motion. अगर आप उसको छोड़ देंगे तो अब पेंडुलम मोशन में एक हाथ से दूसरे हाथ में कर देंगे तो वो मोशन में होगा। It is an example of periodic motion. A branch of tree moving to and fro, एक पेड़ की जो ब्रांच है जो पेड़ से अटैच है, जब हवा आती है तो वो एक बार इधर जाती है, एक बार इधर जाती है, तो उस to and fro, to and fro इधर उधर वो चलती ही रहती है, उसको भी पीरियोडिक मोशन ही कहेंगे हम। Okay, moving of a child in a swing, जब एक स्विंग पर आप झूला झूलते हैं, आगे जाते हैं पीछे जाते हैं, तो वो भी पीरियोडिक मोशन है। स्ट्रिंग ऑफ गिटार और द मेम्ब्रेन्स ऑफ ड्रम, ड्रम की मेम्ब्रेन्स जब आप तबला बजाते हैं या फिर स्ट्रिंग गिटार के जो स्ट्रिंग है, थ्रेड जो है, वो जब मूव करते हैं, being played, they are all example of periodic motion. Example आप सभी मोशन के ज़रूर कर ले, थ्री टू फोर ये एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, वो भी हमारा पीरियोडिक मोशन ही है। देखिए यहाँ पर आपको पीरियोडिक मोशन के एग्जाम्पल भी बताए हुए हैं पिक्चर्स के through. So where an object और पार्ट ऑफ इट, जब कोई एक ऑब्जेक्ट या फिर उसका कोई पार्ट अपनी मोशन को रिपीट करता है फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम में, उसको पीरियोडिक मोशन कहा जाता है। Did you observe a sewing machine as part of activity in five? आपने स्विंग मशीन को देखा होगा। You must have observe that it remain at the same location while any point on its wheel move in a circular motion. जब आप चलाते हैं, अगर आपने कभी स्विंग मशीन देखी है, सिलाई की मशीन देखी है, तो इसमें ये सर्कुलर ये होता है जो कि मूव करता रहता है ऐसे। It also has a needle, और उसमें इधर एक नीडल भी होती है, सुई, जिससे कपड़े सिलते हैं। ये up and down, up and down, up and down move करते रहते हैं as long as its wheel rotate. जब तक व्हील रोटेट करता रहेगा तब तक वो अप एंड डाउन चलते रहेंगे। देखिए ये है आपकी स्विंग मशीन, इसको पकड़ के आप घुमाते हैं, ये गोल गोल घूमता रहता है, यहाँ पर व्हील है और यहाँ पर आपकी वो सुई होती है, नीडल होती है, जो कि up and down, up and down, up and down चलती रहती है और कपड़ों को सिलती है आपके। ओके, इसमें दो टाइप के मोशन है, कौन कौन से? यहाँ पर हो रहा है सर्कुलर मोशन क्योंकि ये व्हील गोल घूम रहा है, और यहाँ पर कौन सा है, एक ही, एक ही मूवमेंट रिपीट कर रही है बार बार। ये ज़रूरी नहीं है पीरियोडिक मोशन में मोशन हमेशा ऐसे ही हो पेंडुलम की तरह, वो up and down, up and down, up and down, up and down भी हो सकता है। तो मतलब यहाँ पर जो आपकी ये है नीडल, वो कैसा मोशन शो कर रही है, वो आपका पीरियोडिक मोशन शो कर रही है, कहीं भी जा नहीं रही है। ऐसा नहीं है पहले यहाँ पर है फिर यहाँ चली गई, मूवमेंट नहीं हो रही है, एक ही जगह पर है लेकिन वहीं पर ही रहते हुए वो मोशन शो कर रही है, मतलब ये आपका पीरियोडिक मोशन है। ओके, सो होपफुली ये आपको समझ में आ गया होगा। Have you observe closely the motion of a ball along the ground? Ground में आपने बॉल को देखा होगा। Here the ball is rolling on the ground. यहाँ पर बॉल रोटेट भी करती है, गोल गोल भी घूम रही है, ऐसा नहीं है कि बॉल ऐसी है तो ऐसी की ऐसी आगे चली गई, गोल गोल घूमते हुए आगे जाती है और आगे भी जा रही है, मतलब डिस्टेंस भी कवर कर रही है और चारों तरफ अपने घूम भी रही है। This the ball undergoes a rectilinear motion as well as rotational motion. यहाँ पर वो रोटेशनल मोशन में भी है, मतलब गोल भी घूम रही है और रेक्टिलीनियर आगे भी जा रही है। जैसे हम बात करें आपके पहिया की, जैसे आपकी साइकिल का जो व्हील है वो गोल गोल भी घूम रहा है और आगे भी जा रहा है, मतलब रेक्टिलीनियर भी है और रोटेशनल भी है। Can you think of other example where objects undergo combination of different type of motion? बिल्कुल, आपके साइकिल का व्हील अभी बताया गोल भी घूम रहा है और डिस्टेंस भी ट्रैवल कर रहा है। ऐसा नहीं है कि एक ही जगह पर, हालांकि आप अगर ऊपर उठा ले साइकिल को और फिर एक व्हील को घुमाए पैडल पकड़ के, तो फिर वो सिर्फ गोल गोल घूमेगा, आगे साइकिल नहीं जाएगी। लेकिन अगर वो ग्राउंड के ऊपर है तो वो राउंड भी घूम रहा है और डिस्टेंस भी जा रहा है, मतलब कि वो आपका रेक्टिलीनियर और रोटेशनल दोनों मोशन है। अगर आप एक किसी साइकिल को, आ, साइकिल नहीं किसी और ऑब्जेक्ट को ले लीजिए, टेबल को आगे खिसकाते हैं तो टेबल चारों तरफ गोल गोल नहीं घूमती, सिर्फ डिस्टेंस ट्रैवल करती है, वो सिर्फ रेक्टिलीनियर है, रोटेशनल नहीं है। क्लियर है? We did many measurement activities and discuss some kind of motion. हमने मेजरमेंट की एक्टिविटीज़ की, कुछ टाइप ऑफ मोशंस देखे। हमने देखा कि मोशन जो है वो पोजीशन में चेंज होता है टाइम के साथ, और ये पोजीशन डिस्टेंस में भी आप मेजर कर सकते हैं। This allow us to know how fast और slow the motion is. इससे पता लगता है कि मोशन कितना फास्ट या स्लो है। The movement of snail on the ground, a butterfly flitting from flower to flower, a river flowing, an aeroplane flying, moon going round the earth and the blood flowing inside our body show that there is motion everywhere around us. आपकी बॉडी में ब्लड मूव कर रहा है, सन आप देखते हैं, सन तो नहीं, अर्थ रोटेट कर रही है ऑब्वियसली। हालांकि आप मून को देखते हैं कि going around the earth, earth के चारों तरफ घूम रहा है, एरोप्लेन फ्लाई कर रहा है, रिवर फ्लो कर रही है, बटरफ्लाई उड़ रही है, स्नेल ग्राउंड पे चल रहा है, आपके घर में फैन चल रहा है, कूलर चल रहा है, तो हमारे चारों तरफ मोशन है। दैट इज़ वाई ये chapter आपका इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ ये chapter भी फिनिश होता है। होपफुली टाइप ऑफ मोशंस और मेजरमेंट की यूनिट्स आपको समझ में आ गई होगी। मोटा मोटा अगर बताएं एग्जाम में टाइप ऑफ मोशंस इंपॉर्टेंट है, जितने भी आपको बताए गए हैं एग्जाम्पल के साथ आपको पता होना चाहिए डेफिनेशन, और दूसरा मेजरमेंट की स्टैंडर्ड यूनिट्स और दो तीन नॉन स्टैंडर्ड यूनिट्स पूछ लिया जाता है। Name three, name, uh, three non standard units. Standard में तो सिर्फ एक ही है मीटर, उसमें ही आपने सेंटीमीटर, मिलीमीटर, किलोमीटर बना दी है, लेकिन नॉन स्टैंडर्ड के एग्जाम्पल्स पूछ लिए जाएंगे। That's all students, thank you so much for watching. Quiz इस chapter की बहुत जल्दी अपलोड कर दी जाएगी, wait for that to come.